और उड़ीसा के बाद अब बात झारखंड की, जहाँ चौथे चरण की अगर हम बात करें तो चार लोकसभा सीट खूंटी, लोहरदगा, सिंहभूम और पलामू में तेरह मई को मतदान होना है। इस मतदान को लेकर सभी प्रशासनिक तैयारियाँ पूरी इस वक्त कर ली गई हैं। वहीं चुनावी तैयारियों पर हमारे वरिष्ठ संवाददाता दिवाकर कुमार ने झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के के रवि कुमार से खास बातचीत की है। किस तरह की तैयारियाँ हैं चुनाव को लेकर आपको सुनाते हैं।
तेरह मई को झारखंड की चार लोकसभा सीटें सिंहभूम, पलामू, लोहरदगा और खूंटी में मतदान होना है। मतदान को लेकर किस तरीके से तैयारियाँ की गई है, हमारे साथ बातचीत करने के लिए झारखंड के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार जी हैं। सर, किस तरीके से तैयारियाँ इस फेज को लेकर है?
कि वही फोर्थ फेज में हम लोग का झारखंड का चार पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूंसी चुनाव में जा रहा है उसमें पोलिंग में। इसमें टोटल वो 64.58 लाख वोटर्स है। इसमें सभी बूथों पर मतदान करने के लिए सब तैयारी हो चुका है उसमें। आ, सभी जगह पर वो बेसिक प्रोटोकॉल होती है, मतदाता पर्ची, वोटर्स गाइड सब एक एक वोटर का हम लोग दे दिया उसमें। उसके साथ में वहाँ पर बेसिक कितना फैसिलिटी चाहिए, वो गर्मी का देखते हुए क्या व्यवस्था करना है, वो कमीशन का इंस्ट्रक्शन कितना है, वो सब कुछ पूरा कर लिया।
निष्पक्ष और पारदर्शी चुनाव को लेकर और साथ ही साथ लोग निर्भीक होकर मतदान कर सकें, इसके लेकर क्या इंतजाम है?
इसमें सुरक्षा के दृष्टिकोण से आपका एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने के लिए कितना भी फोर्स आवश्यकता है वो सब हम लोग को प्राप्त हो चुका है।
जितने भी मतदान केंद्र हैं, बहुत ज़्यादा मतदान केंद्रों का आपने विजिट किया, इस फेज में कई नक्सल प्रभावित इलाके भी हैं जहां मतदान होना है, तो उसको लेकर जो इंतजाम है, तो क्या लोग निर्भीक और उनका डर खत्म हुआ है?
बहुत वोटर है वो पहले बार अपने मताधिकार का प्रयोग करा, वहाँ पर सुरक्षा का सभी व्यवस्था हो गया। वो केवल वो इंटीरियर इलाका नहीं, बाकी सब जगह पर कितना व्यवस्था, सुरक्षा व्यवस्था सब तैयार कर चुका है हम लोग। इसलिए मत वो मतदाता अपने निर्भय होकर इसी बार मत अपने मताधिकार का प्रयोग कर पाएंगे।
तो हम बात कर रहे थे मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार जी से। इन्होंने साफ तौर पर कहा कि चौथे चरण को लेकर झारखंड पूरी तरीके से तैयार है और जो तैयारियां होनी चाहिए उसकी मुकम्मल इंतजाम किए गए हैं। सुरक्षा बल से लेकर सारे इंतजाम कर लिए गए हैं ताकि मतदान केंद्रों पर किसी तरह की मतदाताओं को कोई परेशानी ना हो। अपने सहयोगी राज मनोहरन के साथ मैं दिवाकर कुमार, दूरदर्शन समाचार, रांची।